बाढ़ और बारिश से बांगलादेश में भी हालात बिगड़े हुए हैं सभी प्रमुक नदियों का जलस्तर बढ़ा हुआ है लाखो घरों में पानी गुज गया है आने जाने का रास्ता भी बंद हो गया है बाढ़ और बारिश ने बुरा हाल कर रखा है बाढ़ और बारिश ने बांगलादेश के हालात भी बिगाड़ दिये हैं लाखो घरों में पानी भर गया है आने जाने का रास्ता बंद हो चुका है बांगलादेश की सभी प्रमुक नदियों में जलस्तर बढ़ रहा है प्रुवत्तर सिलहट इलाके में सूर्मा नदी उफान पर है खेत खलियान और घर नदी के आगोश में समा गए है लोग अपनी जान बचाने के लिए उचे इलाकों में सड़कों पर रहने के लिए मजबूर है सिलहट सुनाब गंज राजमाग पर पानी भर गया है वहाँ के उस्मानी अंतराश्टी हवाई अटे पर उड़ाने दिलंबित कर दी गई है करीब 17 करोड की आबादी वाले बांगलादेश में बाड़ और चक्रवाज जैसी आपता का खत्रा हमेशा बना रहता है और आए दिन उसकी तवाही की तस्वीर देखने को मिलती है जलवाई परिवर्थन पर सही उक्तराश्टी एक रिपोर्ट के मताबिक ग्लोबल वार्मिक की वज़ा से अगले दशक में बांगलादेश की 17 फिस्दी आबादी को अपना घर छोड़ना होगा